बहुत पुरानी बात हैं, एक समराड था, ययाती, सौ बर्स का हो चुका था, मरने का समय आ चुका था, एक दिर मौत दरबाजे पर आखड़ी हुई, मौत ने कहा, ययाती, तुमने अपनी जिन्दिकी जी ली है, अब तुम्हारा चलने का समय आ चुका है, ययाती ने मौत से अभी कहा, अभी तो मैं कुछ जीया ही नहीं, अभी तो मेरी कुछ भी अकांचाएं पूरी नहीं हुई, अभी तो कितना धन है इस दुनिया में, कितने राज हैं, जो मुझे जीतने हैं, कितनी सुन्दरियां हैं, इस दुनिया में, जिन्हें अभी तक मैंने देखा ही नहीं, इसलिए तुम अभी जाओ और बाद में आना जब मैं इस दुनिया के सारे सुख लोट लूँगा तब मुझे ले जाना मौत ने कहा ऐसे नहीं हो सकता या याती ने कहा कोई तो रास्ता होगा मौत मान गई दूसरे युग की मौत थी इसलिए सायद मान गई होगी वरना कल्यूग की मौत तो आती है तो लेकर ही जाती है मौत ने कहा एक रास्ता है अगर तुम्हारी जग है तुम्हारा कोई बेटा मेरे साथ चलने के लिए तयार हो जाए तो मैं तुम्हें सौ साल का समय और दे सकती हूँ याती ने अपने सारे बेटों से बूचा समने मना कर दिया लेकिन जो सबसे छोटा बेटा था उसने पिता से कहा जब सौ सालों में आपकी इस दुनिया से तरपती नहीं हुई और आपको सुख राप्त नहीं हुआ तो मुझे भी नहीं होगा मैं क्यूं फालतू सौ सालों तक संघर्स करूँ जब अंते में जाना ही है तो इसलिए मैं आपकी जगहे मौत के साथ जानी के लिए तयार हूँ वह मौत के साथ चला गया याती उको सौ वर्सों का अतरिक्त समय मिला लेकिन इस दुनिया के भोग बिलास में डूबे याती के सौ वर्स कब बीत गए उसे पता ही नहीं चला हम इंसानों को पता भी कहां चलता है जब अंत समय आ जाता है और मौत सर पर खड़ी होती है तब याद आता है कि समय हाथ से निकल चुका है और अब तक कुछ भी नहीं किया याती के साथ भी यही हुगा जब उसने मौत को दुबारा अपने सामने देखा तो उसने कहा तुम फिर आ गई क्या मेरे सौसाल पूरे हो गए मौत ने कहा हाँ तुम्हारा समय पूरा हो गया यायती ने कहा मौत ने कहा ठीक है अगर फिर से तुम्हारी जग है तुम्हारा कोई बेटा मेरे साथ चलने के लिए तयार हो जाए तो मैं तुम्हें सौ बर्स का समय और दे सकती हूँ इन सौ वर्सों में पुराने सारे बेटे तो मर चुके थे लेकिन बहुत से नए बेटे भी पैदा हो गए थे उनमें से एक मौत के साथ जाने के लिए तयार हो गया यायाती को फिर सौ वर्स मिल गए लेकिन ये सौ वर्स भी बीट गए कब बीट गए पता ना चला यायाती ने सोचा था सौवर्स बहुत बड़े होते हैं खोज लेंगे सुख को लेकिन कुछ ना हुआ फिर मौत आ गई वह देखकर घबराया उसने कहा तुम फिर आ गई मौत ने कहा सौवर्स पूरे हो गए तुम कर क्या रहे हो अभी तक तुम्हें सुख प्राप नहीं हुआ तुम दोसों बरसों बाद भी वैसे ही उदास दिखाई दे रहे हो यायती ने कहा रोज खोचता हूँ सुख को लगता है कल मिल जाएगा फिर जब अंगला दिन आता है तुम निरासा हास लगती है फिर सोचता हूँ कल मिल जाएगा ऐसे ही दिन गुजर रहे हैं इस सुख की प्रापती के चकर में मैंने कितना धानी कठा कर लिया कितनी सुन्दर इस्टियों से विवाह कर लिये लेकिन वो सुख जो मुझे चाहिए वो मुझे अभी तक नहीं मिला तुम मुझे बस सो बर्स और दे दो मैं निश्चित ही इन सो बर्सों में सुख को खोज दूँगा मौत फिर मान गई लेकिन उसी सर्थ पर फिर इस बार यायती के कई पुत्रों में से एक मौत के साथ चानी के लिए तयार हो गया कहते हैं ऐसे ही समराठ यायती एक हजार सालों तक इस दुनिया में सुख की खोज करता रहा और एक हजार बर्सों के बाद जब मौत ने दस्तक दी तव वे ठीक उसी हालत में था जैसे पहली बार सौ बर्स की उम्र में दस्तक दी थी तब था लेकिन इस बार उसने मौत जे कहा अच्छा अब ले ही चलो हलाकि अभी तक मुझे इस दुनिया में सुख मिला नहीं पर अब वो मिलेगा भी नहीं यायती की कहानी तो बस एक कहानी है लेकिन जो जानते हैं वो कहते हैं कि हम भी बहुत बार जी चुके हैं बस हर बार सरीर बदल जाता है यायती का भी बदल गया बेटे का मिल जाता था उम्र बढ़ जाती थी लेकिन सरीर बेटे का मिल जाता था हजारों बर्स हम भी जी चुके हैं अलग अलग सरीर के साथ उसी सुक की खोज में लेकिन मैं किसी को मिलता नहीं भगवत गीता में भगमान स्रीक्रिशन ने भी कहा है कि सुक के मोह में ही इनसान इस दुनिया में बार बार जन्म लेता है वह जन्म लेता है जिंदगी भर सुक की खोज में बटकता है और मर जाता लेकिन उसका मौ अभी खत्मनी होता वह फिर से सुक भोगने की एक्षा से दूसरे सरीर में जन्द लेता है और यह चक्र चलता रहता है जब तक कि वह इंसान उस सुक को खुद के भीतर नहीं खोज देता मेरा मानना है कि हम सब को जिन्दिगी में एक बार भगवत गीता जरूर पढ़नी चाहिए लेकिन अब अच्छी बात ये है कि आप पूरी भगवत गीता को हिंदी में चेप्टर 22 भी सुन सकते हैं कुक्कू FM पर कुक्कु FM पर आपको भगबत गीता के नाम से एक फूल आडियो बुक मिलेगी जिसमें कुल 20 एपिसोड्स हैं इन 20 एपिसोड्स में पूरी भगबत गीता को अच्छे से और बहुती सरल सब्दों में एक्स्प्लेन किया गया है कुक्कु FM इंडिया का लेडिंग आडियो बुक प्लेटफॉर्म है जहां पर आप अलग लग फिल्ड की हजारो बुक्स को आडियो फॉर्मेट में सुन सकते हैं वो भी अपनी मन पसंद लेंग बेज में जैसे हिंदी, इंगलीज, मराठी, त्यादी नॉर्मली कुक्कु FM की पूरी लाइब्रेरी के वन येर का सब्स्रिप्सन पढ़ता है 399 रूपीज का लेकिन इस टाइम चल रहा है होली ओफर जिसमें आप सबको 399 का सब्स्रिप्सन पढ़ेगा सिर्फ 199 रूपीज में वो भी पूरे एक साल के लिए इस होली ओफर के लिए आपको डिस्क्रिप्सन और पिंट कॉमेंट पर दी गई लिंक से इस एप को डाउनलोड करके उसमें कूपन कोड होली 50 यूज करना होगा लेकिन ये होली 50 कूपन कोड सिर्फ 20 मार्च तकी बैलिड है इसलिए यदि आप 20 मार्च के बाद इस वीडियो को देख रहे हैं तो 50% डिस्काउंट के लिए यूज करें डबलो ओए 50 कूपन कोड लेकिन ये कूपन कोड सिर्फ पहले 250 लोगों के लिए ही बैलिड है इसलिए देर ना करें लिंक डिस्क्रिप्शन और पिंड कॉमेंट पर दीगी है एप को डाउनलोड कर होली 50 कूपन कोड का फायदा उठाएं एंड्रियो कारनेगी अमेरिकी इतिहास के सबसे अमेरी इंसान थे आज की डिजिटल दुनिया में मार्क युगर बर्ग, इलोन मस्क और जेफ वेजोस के लिए 100 बिलियन डॉलर कमा लेना आसान है क्योंकि आज धन सबसे तेजी से बन रहा है एंड्रियो कारनेगी उस समय की उद्धोग पती थे जब किसी उद्धोग पती को एक अरब डॉलर कमाने में अपनी पूरी जिंदगी लग जाती थी उस समय एंड्रियो कारनेगी ने 10 अरब डॉलर कमाए थे उन्हें स्टील किंग के नाम से जाना जाता था उन्होंने अपनी जवानी के दिनों में एक स्टील कमपनी में एक साधारन मजदूर के रूप में अपने करियर के सुरुआत की थी उनका बच्चपन बहुती गरीबी में बीता था इसके बाद भी वो उस समय अमेर की इतिहास के सबसे अमेर इंसान बने जब वे मर रहे थे तब वे अपने पीछे 10 अरब डॉलर की समपत्ती छोड़ कर जा रहे थे इतना पैसा आज तक किसी दे नहीं देखा था उन पर बुक लिखने वाले राइटर्स ने उनके मरने की दिन उनसे पोछा आप खुश तो बहुत होंगे क्योंकि आप अपने पीछे 10 अरब डॉलर की समपत्ती छोड़ कर जा रहे हैं आप इस दुनिया के सबसे सफल उत्वक पती हैं आज तक किसी भी उत्वक पती ने 10 अरब डॉलर नहीं कमाए इसलिए आप तो खुशी खुशी मरेंगे यह सुन एंडियो कारनेगी ने बड़े गुस्से में कहा क्या 10 अरब डॉलर मैं तो 100 अरब डॉलर कमाना चाहता था लेकिन मैं सफल रहा मुझे इस बात का बहुत दुख है अगर इंडियो कारनेगी ने 100 अरब डॉलर कमा लिये होते तो उनकी एक्छा रहती मुझे 500 अरब डॉलर कमाने थे जब तक हम इंसान यह नहीं समझेंगे कि मनुस्य की एक्छाओं और अकांचाओं का कोई अंत नहीं है तब तक हम इस मोह से बाहर आही नहीं सकते और हम कभी सुक्यन भूती करी नहीं सकते